आप यूनाइटेड नेशंस में रहे हैं, आप भारत सरकार में भी मंत्री हैं। आपको क्या लगता है कि इंटरनेट ने भारत को कैसे बदला है, खासकर जैसे यहाँ पे शासन होता है, गवर्नेंस होती है?
मेरे ख्याल में हिंदुस्तान की गवर्नेंस के लिए इंटरनेट एक बहुत महत्वपूर्ण चीज़ है, लेकिन अभी तक हमने इतना ज़्यादा नहीं किया कि हम ज़्यादा बोल सकते हैं। करीब 10 परसेंट हमारे पॉपुलेशन के लोग इंटरनेट इस्तेमाल करते हैं या इंटरनेट को एक्सेस करते हैं, इंटरनेट कैफ़ेज़ में या कोई चौपल में जाके करते हैं। बाकी लोग तो इंटरनेट इस्तेमाल नहीं करते हैं, क्या चीज़ें भी समझते भी नहीं हैं। फिर भी आप देख लीजिए कि कई प्रदेश में लैंड रिकॉर्ड्स की कंप्यूटराइजेशन हो गए हैं और आप इंटरनेट पे जाके देख सकते हैं कि कौन क्या खरीद लिया, कहाँ रजिस्ट्रेशन हो गया, पटवारी के क्या क्या रिकॉर्ड्स हैं, ये सब इंटरनेट पे देख सकते हैं। मेरे ख्याल में हम तो ये ये इंटरनेट के इस्तेमाल के इनिशियल स्टेप पे हैं, हम शुरू किए हैं इसके इस्तेमाल और अंत में तो काफ़ी काफ़ी अच्छी तरह चलेंगे। आप भूल जाइए मत कि दो इलेक्शन से हमारे इलेक्शन सब election commission electronic voting machine से करते हैं। वो तो इंटरनेट में बहुत सारे डिटेल्स देते हैं लोगों को। ऐसे कई मिनिस्ट्रीज़ भी हैं जो उनके विषय, उनके इनके लेजिस्लेटिव प्रपोजल्स, उनके पॉलिसीज़, उनके जो नियम और, और योजना होते हैं इंटरनेट पे देते हैं और आप जाके पूरे डिटेल्स ले सकते हैं, फॉर्म्स को डाउनलोड कर सकते हैं। तो जब हमारे देश में ज़्यादा लोग लोगों को कंप्यूटर इस्तेमाल करने का आ, मौका मिले, आ, ये पढ़ने का और ये एक्सेस भी कि इसका ये जो अवसर मिले, तो मेरे ख्याल में आ, ये इंटरनेट का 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 यूज़ बहुत ज़्यादा चलेगा।
ट्विटर पे आपके करीब छः लाख से ज़्यादा फॉलोअर्स हैं। सबसे ज़्यादा फैसिनेटिंग, सबसे ज़्यादा आकर्षण क्या है ट्विटर में, आपको क्या लगता है?
हाँ, करीब छः लाख सत्तर हज़ार है मेरे आजकल। बात यह है कि ट्विटर आकाशवाणी के जैसे एक ब्रॉडकास्ट मीडियम है, ट्विटर में प्रश्न भी पूछ सकते हैं, जवाब भी मिल, मिल सकते हैं। तो एक राष्ट्र एक, एक, एक राजनीतिक उपयोग यह है कि आप जो भी पब्लिक से प्रश्न पूछना चाहते हैं, आप चुन लीजिए कि किस प्रश्न का जवाब आप देना चाहते हैं, लेकिन हम आप ऐसे स्ट्रेंजर्स को ऐसे आप कांटेक्ट कर सकते हैं, उनका अगर उनके कोई अच्छे प्रश्न आप जवाब दे सकते हैं या कोई गलत फहमी है तो उसको जवाब दे सकते हैं, या कोई अच्छे आइडिया है उसको रीट्वीट कर सकते हैं, मतलब उनके आइडियाज़ को उनके नाम इस्तेमाल करके पूरे आपके फॉलोअर्स को दे सकते हैं। हर नेता तो बीबीसी के टेलीविज़न के माध्यम के रूप में या आकाशवाणी पे या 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 रेडियो टेलीविज़न ये सब इस्तेमाल करने के लिए तैयार हैं। ट्विटर का ये उपयोग है कि आप सिर्फ प्रेस के के माध्यम से जनता के साथ कांटेक्ट कर रहे हैं, नहीं मतलब आप करते हैं और उनके साथ बातचीत भी कर सकते हैं, उनके साथ डायलॉग भी बना सकते हैं।
लेकिन ट्विटर को लेके कई सारे विवाद भी हुए हैं, कुछ टिप्पणियाँ आपने की और लोगों ने उनको अलग तरीके से समझा।
देखिए, आपको पता है कि हमारे देश में <laughs> दो तीन बार जो कुछ मैं पब्लिक में कहा इंटरनेट में, ट्विटर में ट्विटर में लोग ठीक तरह समझे नहीं। जैसे अंग्रेज़ी में मैं एक मामूली सी एक्सप्रेशन कैटल क्लास को इस्तेमाल किया, जो विदेशी देश में जहाँ इस अंग्रेज़ी के इस्तेमाल होते हैं कोई सीरियसली नहीं लिए होंगे। हमारे देश में जब ये कैटल क्लास के एक्सप्रेशन Hindi में या गुजराती में या मलयालम में लगा दें तो लोग बहुत बुरा मान लिया। और दो तीन दिन पहले ये इंटरलॉक्यूटर, ये शब्द तो कोई कंट्रोवर्शियल नहीं है कहीं और, ये काफ़ी रूटीन चीज़ है, लेकिन हमारे देश में इसको मिसअंडरस्टैंड करने के लिए बहुत लोग तैयार हैं। तो मेरे ख्याल में ये ट्विटर की गलती नहीं है। इंटरलॉक्यूटर शब्द तो मैं टेलीविज़न पे इस्तेमाल किया हुआ था, ट्विटर पे नहीं। लेकिन हमारे देश तो एक मल्टीलिंगुअल पॉलिटी है। हम कभी नहीं भूलना चाहिए कि हमारे देश में सब लोग सब कुछ एक तरह से नहीं समझते हैं और राजनीति करने के लिए हमको ये सेंसिटिविटी चाहिए जो मैं अभी समझ के सीख रहा हूँ।
आखिर में मैं ये जानना चाहूँगी कि ट्विटर के अलावा आप कौन-कौन सी वेबसाइट्स हैं जो फॉलो करते हैं?
देखिए, मुझे आजकल तो टाइम बहुत कम है वेबसाइट सर्व करने के लिए, क्रिकेट के News देखने के लिए और कभी-कभी हेडलाइंस देखने के लिए शायद जाता हूँ। नहीं तो आप देख लीजिए कि कई बार लोग ईमेल पे और ट्विटर पे लिंक्स भेजते हैं आपको, मतलब वो लिंक सेंड करते हैं कि इतने इस विषय के ऊपर ये आर्टिकल पढ़ लीजिए। और कभी-कभी मैं एक दिन में पाँच छः आर्टिकल ऐसे मिलता हूँ मुझे कई देशों से, जो सर्व करने से शायद मिल जा, शायद मिल जाता, लेकिन सर्व करने की ज़रूरत नहीं है, मैं टारगेटेड डायरेक्टेड लिंक को जाके पढ़ सकता हूँ। और ऐसे मैं तो इंटरनेट को उपयोग करता हूँ, लेकिन मैं खुद बैठ के दो घंटा बैठ के ढूँढने के लिए मुझे ज़रूरत नहीं है।